Hello everyone, welcome back to Himachal success book. आज हम डिस्कस करेंगे 7 फरवरी 2021 के Himachal Pradesh के करंट अफेयर्स। स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। सबसे पहले practice question. So the question is, Sainik school Sujanpur में लड़कियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित रखी गई हैं जहां पहली बार लड़कियों को प्रवेश दिया जाएगा? ये चार ऑप्शन हैं और जो भी करेक्ट आंसर है आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दीजिएगा। वीडियो के एंड में हम इसको डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं आज के discussion. First question is, Himachal Pradesh police will adopt e beat book system of police of which union territory? Himachal Pradesh police किस केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस की ई बीट पुस्तक प्रणाली को अपनाएगी? ऑप्शन है चंडीगढ़, लद्दाख, दिल्ली, अंडमान निकोबार। करेक्ट आंसर है option A Chandigarh. Himachal Pradesh police Chandigarh police द्वारा उपयोग की जा रही ई बीट बुक सिस्टम को यूज़ करेगी, इंप्लीमेंट करेगी। सबसे पहले जानते हैं इस ई बीट बुक सिस्टम के बारे में। इसके अंतर्गत जो भी कांस्टेबल्स हैं उन्हें सेंट्रलाइज्ड स्मार्ट सेल फोन दिए जाते हैं, जिनमें कि वहाँ पर रहने वाले जो भी निवासी हैं, senior citizens, street vendors, VVIPs, very important persons, religious places, bad character वाले लोग, हिस्ट्री शीटर्स जिनके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज है और हैबिचुअल ऑफेंडर्स, उन सभी का डाटा स्टोर होगा इन सेंट्रलाइज्ड स्मार्टफोन्स में। इससे पहले जो पुलिस वाले थे वो नोटबुक्स और रजिस्टर्स में सारा का सारा डाटा स्टोर करते थे और उन्हें चेक करने में काफ़ी दिक्कत आती थी। तो अब सेंट्रलाइज्ड स्मार्टफोन सॉफ्टवेयर तैयार किए गए हैं जिसका नाम रखा गया है ई बीट बुक सिस्टम। इसे चंडीगढ़ पुलिस द्वारा उपयोग किया जा रहा है। अब इसे जल्द ही Himachal Pradesh में भी इंप्लीमेंट किया जाएगा। इसके अलावा जो भी ये डाटा है ई बीट बुक सिस्टम का, उसे ई साथी ऐप पर भी अपलोड किया जाता है। ई साथी ऐप पर अपलोड करने के बाद अगर किसी को टीनेंट वेरिफिकेशन करवानी है, करेक्टर वेरिफिकेशन करवानी है, सर्वेंट वेरिफिकेशन या एम्प्लॉय वेरिफिकेशन, तो ई साथी ऐप के जरिए वो करवा सकते हैं। तो जब Himachal Pradesh में इस ई बीट बुक सिस्टम को लॉन्च किया जाएगा तो हम ई साथी ऐप के जरिए ये सारी की सारी वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। Himachal Pradesh से पहले दमन एंड दीव, अंडमान निकोबार और दिल्ली पुलिस द्वारा भी इस सिस्टम को अपनाया गया है और पूरे भारत में सबसे पहले चंडीगढ़ पुलिस द्वारा इस सिस्टम को अपनाया गया था। सितंबर 2019 में जो हमारे होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उन्होंने इस सिस्टम को इनॉग्रेट किया था चंडीगढ़ में। और जो दिल्ली पुलिस है उनके द्वारा फेशियल रिकॉग्नाइजेशन सिस्टम भी शुरू किया गया है। Next is, how much grant has been given by the fifteenth finance commission to the government of Himachal Pradesh for next five years? पंद्रहवें वित्त आयोग ने Himachal Pradesh सरकार को अगले पाँच वर्षों के लिए कितना अनुदान दिया है? ऑप्शन है 400 करोड़, 1000 करोड़, 1420 करोड़, 81,977 करोड़। करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 81,977 करोड़। तो पंद्रहवें वित्त आयोग ने अगले पाँच वर्षों के लिए Himachal Pradesh को इक्यासी हज़ार नौ सौ सतहत्तर करोड़ रुपए की ग्रांट दी है।
अगले पाँच वर्ष कौन कौन से? तो जो हमारा अभी वित्तीय वर्ष शुरू होगा दो हज़ार इक्कीस बाईस का, वहाँ से लेके दो हज़ार पच्चीस छब्बीस का जो वित्तीय वर्ष है, इन पाँच वर्षों के लिए ये ग्रांट दी गई है। इससे पहले जो हमारा फोर्टीन फाइनेंस कमीशन था उसने हिमाचल प्रदेश को बहत्तर हज़ार तैंतीस करोड़ रुपए की ग्रांट दी थी और अब ज़्यादा ग्रांट दी गई है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा। आप इमेज में देख सकते हैं ये चेयरमैन है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के, इनका नाम है एन के सिंह। इस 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 ग्रांट के साथ ही हिमाचल प्रदेश सरकार को हर महीने 950 करोड़ रुपए प्रोवाइड किए जाएंगे, ग्रांट दी जाएगी फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा। और जो हिमाचल प्रदेश के दो लाख गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनकी जो सैलरी का बर्डन है वो भी कम होगा अब हिमाचल प्रदेश सरकार का। और इस ग्रांट के अंतर्गत जो हमारा रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट है उसमें ज़्यादा बड़ा कट नहीं लगाया गया है। ये हिमाचल प्रदेश के लिए काफ़ी बड़ी रिलीफ की बात है। जो रेवेन्यू डेफिशिएंट ग्रांट है फोर्टीन फाइनेंस कमीशन द्वारा चालीस हज़ार छः सौ बयालीस करोड़ रुपए की दी गई थी, लेकिन फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा सैंतीस हज़ार एक सौ निन्यानवे करोड़ की दी गई है। कट लगाया गया है लेकिन ज़्यादा बड़ा कट नहीं लगाया गया है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा। एक नया फीचर भी ऐड किया गया है इस ग्रांट में, जो कि है स्टेट स्पेसिफिक ग्रांट। इसके अंतर्गत 1420 करोड़ रुपए प्रोवाइड किए जाएंगे हिमाचल प्रदेश को, जिसमें कि 1000 करोड़ रुपए मंडी डिस्ट्रिक्ट के नागचला में जो एयरपोर्ट बनाया जाएगा उसके लिए, 400 करोड़ रुपए जो हमारा कांगड़ा का गग्गल एयरपोर्ट है उसको अपग्रेड करने के लिए, और 20 करोड़ रुपए जो कांगड़ा में ज्वालामुखी टेम्पल है उसकी डेवलपमेंट के लिए दी जाएंगे। ये एक स्टेट स्पेसिफिक ग्रांट है। इसके अलावा इंडिविजुअली बात करें तो अर्बन लोकल बॉडीज़ को तीन हज़ार उनचास करोड़ रुपए दिए जाएंगे। डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए है बाईस हज़ार अट्ठावन करोड़ रुपए। और जो हमारा वित्तीय वर्ष अभी चला है दो हज़ार बीस इक्कीस का, उसके लिए दिए गए थे उन्नीस हज़ार तीन सौ नौ करोड़ रुपए। टैक्स शेयर के रूप में रिसीव किए गए हैं पैंतीस हज़ार चौंसठ करोड़ रुपए। प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के लिए बाईस बाईस सौ बाईस करोड़ रुपए, हेल्थ सेक्टर के लिए सैंतीस करोड़ रुपए और डाटा एंड स्टेटिस्टिक्स के लिए इक्कीस करोड़ रुपए। तो ये सारी की सारी ग्रांट जारी की गई हैं फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन द्वारा हिमाचल प्रदेश के लिए। Next is which social worker of Ladakh has been awarded the Padma Shri award for connecting Zanskar valley with Darcha. Ladakh के किस सामाजिक कार्यकर्ता को जांस्कर घाटी को दारचा से जोड़ने के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है सुलत्रीम चौंजोर, करतार पारसराम सिंह, वीरेंद्र सिंह, जमयांग सेरिंग नमग्याल। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए सुलत्रीम चौंजोर। लद्दाख में है जांस्कर घाटी, वहां से लेके लाहौल स्पीति के दारचा तक इन्होंने एक रोड बनाया है, जिसके लिए कि इन्हें अब पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश के करतार पारसराम सिंह है, उन्हें भी सम्मानित किया गया था। और जो ऑप्शन डी है जमयांग सेरिंग नमग्याल, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं लद्दाख से, काफ़ी फेमस हुए थे अपनी स्पीच के लिए, तो इनका नाम भी याद रखिएगा।
बात करते हैं पद्मश्री अवार्डी सुलत्रीम चौंजोर की। आप इमेज में देख सकते हैं ये हैं सुलत्रीम चौंजोर। तो 38 किलोमीटर का रोड इन्होंने बनाया है। लद्दाख के जांस्कर वैली में एक विलेज है करग्याक विलेज, वहाँ से लेके लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट के दारचा विलेज तक। और ये जो रोड है ये बाया शिंकुला, शिंकुला पास से होके ये गुजरता है। मई 2014 से इन्होंने स्टार्ट किया था इसका काम और जून 2017 में इन्होंने ख़त्म किया और अपनी जेब से इन्होंने सत्तावन लाख रुपए भी खर्चे इस रोड को बनाने के लिए। और ये मुख्य रूप से लद्दाख के स्तोंगढ़ विलेज से के निवासी हैं। अगर हम मैप में देखें, ये आप देख सकते हैं ये लाहौल स्पीति का मैप है। यहाँ पर है कीलोंग और ये है यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख और यहाँ पे है कुरग्याक विलेज। यहाँ पे है हमारा शिंकुला, शिंकुला पास। तो यहाँ पे है दारचा, दारचा से लेके कुरग्याक विलेज तक इन्होंने रोड बनाया है 38 किलोमीटर का और जो मेन रोड है वो यहाँ से क्रॉस होता है। अभी जो शिं-, बाया शिंकुला रोड प्रपोज्ड है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, तो यहाँ पे टनल बनाई जाएगी। अटल सुरंग की तरह ही एक बहुत लंबी यहाँ पे टनल बनाई जाएगी इस रोड को कनेक्ट करने के लिए। What is the position of Himachal Pradesh in terms of obesity in the country? देश में मोटापे के मामले में Himachal Pradesh की स्थिति क्या है? ऑप्शन है second, sixth, tenth, fifteenth. Correct answer है ऑप्शन बी सिक्स्थ। मोटापे के मामले में पूरे देश में Himachal Pradesh छठे स्थान पर स्थित है। Next is, as per the pan India ICMR India diabetes studies, what is the prevalence of diabetes in Himachal Pradesh over the last decade? Akhil Bharatiya ICMR India diabetes अध्ययन के अनुसार पिछले एक दशक में Himachal Pradesh में मधुमेह का प्रचलन क्या है? ऑप्शन है ten percent, eleven point four percent, eleven point five percent, eleven point six percent. Correct answer है ऑप्शन सी 11.5%। तो Himachal Pradesh के 11.5% लोग ऐसे हैं जो कि डायबिटीज़ से ग्रस्त हैं, मधुमेह के शिकार हैं और पूरे भारत के 10% लोग ऐसे हैं जिन्हें कि डायबिटीज़ है। तो आईसीएमआर द्वारा पैन इंडिया एक डायबिटीज़ स्टडी की गई जो कि 29 स्टेट्स और 2 यूनियन टेरिटरीज में कंडक्ट की गई, जिसमें कि अगर ओबेसिटी में देखें, मोटापे के बारे में देखें तो Himachal Pradesh का छठा रैंक है पूरे भारत में और हाइपरटेंशन में जो हमारी Himachal Pradesh की एवरेज है वो नेशनल एवरेज से मैच करती है। इसके अलावा डायबिटीज़ की बात करें तो जो Himachal Pradesh की परसेंटेज है, एवरेज है, वो हमारी नेशनल एवरेज से ज़्यादा है। नेशनल एवरेज है 10% और Himachal Pradesh की जो एवरेज है वो है 11.5%। मतलब पूरे भारत के 10% लोग ऐसे हैं जिन्हें कि डायबिटीज़ है, लेकिन Himachal Pradesh के 11.5% लोग ऐसे हैं जिन्हें कि डायबिटीज़ है। और सबसे ज़्यादा चिंता का विषय है ग्रामीण इलाके का और महिलाओं का, उन्हें ज़्यादा डायबिटीज़ है। पुरुषों में देखें तो 11.6% पुरुष ऐसे हैं Himachal Pradesh के जो कि डायबिटीज़ से ग्रस्त हैं और 11.4% महिलाएं ऐसी हैं जो कि डायबिटीज़ से ग्रस्त हैं। और अगर हम ग्रामीण इलाके में देखें तो 11.2% लोग ऐसे हैं ग्रामीण इलाके के जो कि Himachal Pradesh के डायबिटीज़ से ग्रस्त हैं। और पूरे भारत का अगर ग्रामीण इलाका देखें तो 7.80% लोग हैं पूरे भारत के ग्रामीण इलाके के जो कि डायबिटीज़ मधुमेह से ग्रस्त हैं।
इसके अलावा रेशो भी निकाली गई नोन टू अननोन केसेस की, तो वन रेशो वन है Himachal Pradesh की known to unknown cases diabetes का। Next is what is the constituency of Ramlal Markanda, technical education minister of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के तकनीकी शिक्षा मंत्री रामलाल मारकंडा का विधानसभा क्षेत्र क्या है? ऑप्शन है कसौली, कुटलेहर, लाहौल स्पीति, भरमौर। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी लाहौल स्पीति। तो जो हमारे तकनीकी शिक्षा मंत्री हैं, टेक्निकल एजुकेशन मिनिस्टर हैं रामलाल मारकंडा, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है लाहौल स्पीति। आप इमेज में देख सकते हैं, ये है रामलाल मारकंडा, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है लाहौल स्पीति। टेक्निकल एजुकेशन डिपार्टमेंट के अलावा ये हमारे vocational and industrial training, tribal development, information technology और redressal of public grievance minister भी हैं Himachal Pradesh के। डिस्कस करते हैं practice question. So the question is, Sainik school Sujanpur में लड़कियों के लिए कितनी सीटें आरक्षित रखी गई हैं जहां पहली बार लड़कियों को प्रवेश दिया जाएगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी टेन परसेंट। तो Himachal Pradesh का जो सैनिक स्कूल सुजानपुर है वहां पे पहली बार लड़कियों को प्रवेश दिया जा रहा है और इनके लिए दस प्रतिशत सीटें आरक्षित रखी गई हैं। ये थी हमारी आज की डिस्कशन, और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे Telegram चैनल से ले सकते हैं। Telegram पे सर्च कीजिए HimachalSuccessBook और वहाँ से आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट डिस्कशन में। Thanks for watching video. Do like, share and subscribe my channel.